Welcome friends हमारे YouTube channel R K nursing academy में। फ्रेंड्स बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो कि आने वाली सभी परीक्षाओं के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स बिल्कुल भी वीडियो को स्किप ना करें और पूरा वीडियो लास्ट तक देखें। फ्रेंड्स फ्रेंड्स सभी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चन है और फ्रेंड्स ये मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है, इसलिए स्किप मत करें। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, पढ़ें क्वेश्चन को और आंसर दें। Consumer protection act was implemented implemented in the year. बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया? गेस करें फ्रेंड्स, सिंपल क्वेश्चन है और फ्रेंड्स ज़्यादा से ज़्यादा आप कमेंट बॉक्स में आंसर दें जिससे आपकी तैयारी बेहतर हो सके। तो बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। सिंपल क्वेश्चन है। Consumer protection act was implemented in the year. उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया है, लागू किया गया? बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है, सिंपल क्वेश्चन है, बताएं फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट होगा, ठीक है, ऑप्शन ए आपका राइट होए 1986, 1986, ठीक है, 1986 में फ्रेंड्स ये उपभोक्ता उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम वर्ष लागू किया गया, ठीक है, ये आपका एक्ट लागू किया गया था 1986 में लागू किया गया था ये आपका कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे दो है, पढ़ें क्वेश्चन नंबर दो को और आंसर दें। बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। देखिए सिंपल क्वेश्चन है सभी और सभी पूछे गए क्वेश्चन है, इसलिए स्किप मत करें, अच्छे से आप पूरा वीडियो वॉच करें और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। कौन से वर्ष में यूनाइटेड नेशन के द्वारा declaration of right of the child को एडॉप्ट किया गया था फ्रेंड्स? बताएं यहाँ पे क्या होगा इसका राइट आंसर। फ्रेंड्स ये DSSSB Nursing officer अगस्त 2019 में पूछा गया क्वेश्चन है। गेस करें फ्रेंड्स क्या होगा इसका right answer. In which year was the declaration of right of the child adopted by the United Nation? बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। गेस करें, सिंपल क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन ए आपका राइट होगा 1959, उन्नीस सौ उनसठ, ठीक है, उन्नीस सौ उनसठ में एडॉप्ट किया गया था फ्रेंड्स। अब यहाँ पे हम एक्सप्लेन देखते हैं फ्रेंड्स कि बच्चों की जो स्पेशल नीड्स है, ज़रूरतें हैं, उनकी प्राप्ति के लिए 20 नवंबर उन्नीस सौ उनसठ को यूनाइटेड नेशन ने द राइट विंग सॉरी यहाँ पे the right of the child the right of the child के डिक्लेरेशन को एडॉप्ट किया था फ्रेंड्स। इंडिया ने इसे इंडिया ने इस डिक्लेरेशन पर हस्ताक्षर किए थे। इंडिया ने इस डिक्लेरेशन पर हस्ताक्षर किए थे। अतः गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अगस्त 1974 में 1974 में चिल्ड्रन के लिए, बच्चों के लिए एक नेश, नेशनल पॉलिसी को एडॉप्ट किया फ्रेंड्स। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर तीन। पढ़ें क्वेश्चन नंबर तीन को और आंसर दें। बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर।
क्वेश्चन नंबर तीन को पढ़ लें अच्छे से, तभी आंसर दे पाएंगे फ्रेंड्स। ठीक है, ऐसा नहीं कोई भी क्वेश्चन को हल्के में मत लिया करें, ठीक है, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन पूछे बहुत जाते हैं। Child labour act passed into the year into year of, बाल श्रम अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ? Child labour act passed into year of, बाल श्रम अधिनियम फ्रेंड्स कब पारित हुआ था? ये भी फ्रेंड्स DSSSB Nursing officer में पूछा गया क्वेश्चन है 2019 में। गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर। ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है फ्रेंड्स, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन सी राइट होगा, 1986, 1986 में बाल श्रम अधिनियम जो पारित हुआ वो 1986 में पारित हुआ था फ्रेंड्स। चलिए हम अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर चार पढ़ें क्वेश्चन नंबर चार को और आंसर दें। बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। अप्रूव्ड पैकेजिंग में टोबैको, ठीक है, अप्रूव्ड पैकेजिंग में टोबैको प्रोडक्ट व सिगरेट के सेल के लिए कोटपा बिल में क्या एज लिमिट को अप्रूव्ड किया गया है फ्रेंड्स? कितनी जो उम्र है उसको अप्रूव्ड किया गया है। अब फ्रेंड्स आपको आ, कोटपा नहीं मालूम होगा कि ये कोटपा क्या है फ्रेंड्स, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन जो आपका कह रहा है कि अप्रूव्ड पैकेजिंग में टोबैको प्रोडक्ट व सिगरेट के सेल के लिए कोटपा बिल में क्या एज लिमिट को अप्रूव्ड किया गया है। तो पहले यहाँ पे समझ लें फ्रेंड्स ये कोटपा क्या है, कोटपा जो है ये ये है क्या फ्रेंड्स, ठीक है। अब ये सभी को पता है फ्रेंड्स ये एक प्रकार का बिल है, ठीक है। अब इसका कोटपा का पूरा नाम समझ ले पहले कि ये है क्या फ्रेंड्स। ये एक cigarette and other tobacco product, इसका जो पूरा नाम है, ठीक है, ये क्या है, cigarette and other tobacco product, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये क्या है, एक टोबैको प्रोडक्ट है, ठीक है। ये एक मतलब बिल लाया गया, टोबैको जो उत्पाद वगैरह हैं इनके लिए एक बिल लाया गया कि इतनी उम्र के जो लोग हैं, ठीक है, 18 के जो ऊपर के लोग हैं या अठारह अठारह वर्ष के लोग हैं, केवल जो वही लोग इसे खरीद सकते हैं, बाकी आप जो इससे कम ईयर के लोग हैं आप उन्हें नहीं दे सकते ये चीज़ें, ठीक है। तो यहाँ पे कितनी ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट है 18 ईयर, ठीक है। ये एक बिल लाया गया था फ्रेंड्स की टोबैको सिगरेट जो आपके cigarettes and other tobacco product, ये friends prohibited of advertisement and regulation of trade and commerce Production supply and distribution, ये फ्रेंड्स एक्ट लाया गया। कब लाया गया एक्ट? ये 2003 में एक एक्ट लाया गया था। ये 2003 में फ्रेंड्स एक एक्ट लाया गया कि फ्रेंड्स आप इसके अंतर्गत 2003 में जब ये आपका कोटपा जो एक्ट आया, इसके अंतर्गत क्या है कि आप इसका एडवर्टाइजमेंट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। इसका क्या नहीं कर सकते? एडवर्टाइजमेंट या फिर आप व्यापार वगैरह आप इसका नहीं कर सकते हैं, ठीक है। खुलेआम इसका एडवर्टाइज वगैरह नहीं कर सकते, क्योंकि अगर आप टोबैको प्रोडक्ट वगैरह के अगर एडवर्टाइजमेंट होने लगेंगे तो तो फिर सब देश तो वैसे भी बर्बाद है, ठीक है, बर्बादी कगार पर पहुंच चुका है, क्योंकि बहुत ज़्यादा नशे के आदी हो चुके हैं लोग। अगर खुल के नहीं है तो चोरी छिपे काम चल रहा है, लेकिन हर जगह इसी वजह से इसके मतलब रोकने के लिए तो इसके एडवर्टाइजमेंट हो सकते हैं, बट इसके खाने के लिए एडवर्टाइजमेंट नहीं हो सकता है। लेकिन फिर भी आपने देखा होगा कि जो बड़े बड़े सुपरस्टार वगैरह होते हैं, फिर भी कभी विमल का प्रचार करते हैं तो कभी राजश्री का, तो कभी केसर का, तो इस तरह के प्रोडक्ट का देख लिए मतलब एक घुमा फिरा कर किसी न किसी तरह से, ठीक है, एडवर्टाइजमेंट तो होता रहता है। लेकिन फ्रेंड्स ये जो बिल आया था 2003 में बिल पारित हो गया था, ठीक है, ये कोटपा बिल 2003 में आया था, ठीक है, ताकि इसके एडवर्टाइजमेंट क्या जो मतलब हैं ये प्रचार प्रसार इसका ना हो सके, ठीक है, और 18 वर्ष से जो कम उम्र के लोग हैं उनको ये ना दी जाए। तो चलिए यहाँ पे थोड़ा सा एक्सप्लेन देख लेते हैं, ठीक है, कि cigarette and other tobacco product, cigarette and other tobacco product prohibition of advertisement and regulation of trade and commerce production supply and distribution act 2003, ठीक है, 2003 या फिर कोटपा 2003 में स्मोकिंग स्मोकिंग के लिए मिनिमम एज को 18 ईयर्स को अप्रूव्ड किया गया, ठीक है, 18 साल इसे अप्रूव्ड कर दिया कि 18 साल के लोग ही जो सिगरेट वगैरह हैं, पान मसाला जो आपका जो भी नशीली चीज़ें हैं, ठीक है, उत्तेजित जो पदार्थ हैं आपके धूम्रपान से रिलेटेड हैं, ये 18 ईयर के लोगों से कम के जो लोग हैं उनको ना दी जाए या उनको हिदायत दी जाए कि आप इसका सेवन ना करें, ठीक है। इस वजह से एक जो बिल लाया गया, मैंने बताया कि 2003 में इसके लिए एक बिल लाया गया था, COTPA prohibits, COTPA prohibits the sale of tobacco. क्या है ये मना करता है किसको सेल करने के लिए? तम्बाकू बेचने के लिए, ठीक है। जो आपका कोटपा है बिल है ये प्रोहिबिट्स करता है, ठीक है, बैन लगाता है, मना करता है the sale of tobacco product, tobacco product बेचने के लिए to any person under 18 year of age. देखिए 18 साल से अगर कम उम्र के हैं तो आप टोबैको प्रोडक्ट वगैरह नहीं बेच सकते। इसके लिए इन्होंने रोक लगाई है, ठीक है। और अगर इससे कम के भी हैं तो आप इसका एडवर्टाइज वगैरह एडवर्टाइजमेंट नहीं कर सकते, और अगर इससे ऊपर के तो आप देखिए एडवर्टाइज वगैरह कर सकते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं कि काफ़ी फिल्म स्टार कर भी रहे हैं एडवर्टाइजमेंट। तो चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच को पढ़ें और आंसर दें फ्रेंड्स, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। अच्छे से पहले पढ़ लें उसके बाद आंसर दें। प्राइम मिनिस्टर की जन आरोग्य योजना स्कीम के अंतर्गत प्रत्येक फैमिली के कितने मेंबर बेनिफिशियरीज के लिए एलिजिबल होते हैं? बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर, बताएं, गेस करें। प्राइम मिनिस्टर की जन आरोग्य योजना स्कीम के अंतर्गत प्रत्येक फैमिली के कितने मेंबर बेनिफिशरीज के लिए एलिजिबल होते हैं? How many members of each family are eligible for beneficiaries under Prime Minister Jan Arogya Yojana scheme? देखिए फ्रेंड्स, ये R H S post basic B S C nursing entrance exam 2019 में पूछा गया क्वेश्चन है। बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। क्वेश्चन को पढ़ लें, समझ लें, तभी आंसर दें। तो फ्रेंड देखिए ऐसी कोई एज लिमिट नहीं है यहाँ पे, तो नो लिमिट, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन डी आपका राइट होगा। क्या होगा? नो लिमिट। जो आपकी जन आरोग्य योजना है, स्कीम है, इसकी कोई भी एज नहीं है। यहाँ पे ऑप्शन डी आपका राइट होगा। ऐसा नहीं है कि इस उम्र के लोग ही केवल लाभ प्राप्त कर सकते हैं। अब यहाँ पे Ayushman Bharat, Ayushman Bharat PM Jai launched on third September 2018। ये फ्रेंड्स तेईस सितंबर 2018 को लॉन्च हुआ था, जो कि फ्रेंड्स एसडीजी की प्राप्ति के लिए एनएचपी दो हज़ार एनएचपी 2017 की रिकमेंडेशन पर आधारित है। ठीक है, ये किस पर आधारित है? रिकमेंडेशन पर आधारित है। एन एच एस डी जी की प्राप्ति के लिए एन एच पी 2017 के रिकमेंडेशन पर आधारित है। और PM Jai provide of provide a cover of five lakhs per family, मतलब पाँच लाख रुपया per family. There is no restrict restriction on the family size, age और जेंडर। फ्रेंड्स यहाँ पे किसी भी प्रकार की एज लिमिट या फिर जेंडर या कोई भी मतलब साइज वगैरह यहाँ पे तय नहीं किया गया है। केवल वहाँ पे क्या है फ्रेंड्स कि परिवार के कि जितने भी सदस्य हैं सभी सदस्य आपके साथ अगर जुड़े हुए हैं तो सभी सदस्य यहाँ पे इलाज करा सकते हैं फ्रेंड्स। और पाँच लाख तक जो पर फैमिली, ठीक है, पर फैमिली के जो जो जितने भी फ्रेंड्स आपके परिवार में हैं पर कैंडिडेट के लिए फ्रेंड्स ये पाँच लाख तक का इलाज इसमें करा सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे कहा गया कि फाइव लैक्स पर फैमिली, ठीक है, पर फैमिली के लिए पाँच लाख हैं। देयर इज नो रिस्ट्रिक्शन, कोई भी मनाही नहीं है on the family size, age and gender. किसी भी जेंडर वगैरह जो कि है, अगर फीमेल है, मेल है या फिर ट्रांसजेंडर है, एल एस बी एन है, कुछ भी हो फ्रेंड्स, उससे कुछ भी मतलब नहीं है। ठीक है, आप पाँच लाख तक जो आपका क्या कहते हैं कि आयुष्मान भारत है, इसके तहत आप अपना इलाज करा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स हम अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर छः। पढ़ें क्वेश्चन नंबर छः को और आंसर दें फ्रेंड्स, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, गेस करें friends. In which year was the Rashtriya Swasthya Bima Yojana, जो R S B Y, in which year was the Rashtriya Swasthya Bima Yojana introduced? राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना किस वर्ष शुरू की गई थी फ्रेंड्स? बताएं क्या होगा इसका right answer. AIIMS Patna nursing officer फरवरी 2020 में फ्रेंड्स पूछा गया क्वेश्चन है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना किस वर्ष शुरू की गई थी? बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। तो देखिए फ्रेंड्स ये 2008 में शुरू की गई राष्ट्रीय स्वास्थ्य जो बीमा योजना है ये 2008 में लागू की गई थी। ठीक है, 2008 में शुरू की गई थी और मैंने जिसे बताया कि एम्स पटना नर्सिंग ऑफिसर में पूछा गया क्वेश्चन है 2020 में। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे सात है, पढ़ें क्वेश्चन नंबर सात को और आंसर दें कि which of the following is true about the aim of sustainable development goals. सतत विकास लक्ष्यों के उद्देश्य के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है? गेस करें फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर, बताएं। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, सभी ऑप्शनों को अच्छे से पढ़ें और आंसर दें। सतत विकास लक्ष्यों के उद्देश्य के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन सी आपका राइट होगा, end poverty in all its for forms everywhere. ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन सी आपका राइट होगा फ्रेंड्स। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे एट है, क्वेश्चन नंबर एट को पढ़ें और आंसर दें। मई दो हज़ार उन्नीस में कौन से देश ने पॉवर्टी को रिमूव करने व मेंटल हेल्थ सर्विसेज को इम्प्रूव करने के लिए वेलबींग बजट का अनावरण किया है? बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। मतलब मई 2019 में कौन से देश ने पॉवर्टी को रिमूव मतलब गरीबी को रिमूव करने, हटाने कर मतलब हटाने के लिए व मेंटल हेल्थ सर्विस को या सर्विसेज जो हैं उनको इम्प्रूव करने के लिए वेल बीइंग या वेल बीइंग बजट का अनावरण किया है। देखिए फ्रेंड्स ये BHU Nursing officer में पूछा गया क्वेश्चन है सितंबर में 2019 में। बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, तो फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन बी आपका राइट होगा, न्यूजीलैंड। ठीक है, ऑप्शन बी आपका राइट होगा, न्यूजीलैंड ने ऐसा किया है। चलिए फ्रेंड्स हम अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन। पढ़ें क्वेश्चन नंबर नाइन को और आंसर दें। द रिकमेंडेशन या द सॉरी यहाँ पे the component the component of minimum needs programme, the component of minimum needs programme are all except. ये friends R A K M S C nursing entrance exam दो हज़ार नौ में पूछा गया क्वेश्चन है कि न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम के सभी घटक निम्न को छोड़कर हैं। बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन बी आपका राइट होगा, health for all, health for all. ठीक है, यहाँ पे ऑप्शन बी आपका राइट होगा। अब यहाँ पे एक्सप्लेन देख लें कि यहाँ पे कहा गया कि minimum needs programme, minimum needs programme M N P, ठीक है, इसका जो पूरा नाम है एन जो M N P minimum need programme. पांचवी पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ अठहत्तर के प्रथम वर्ष शुरू हुआ था। एम एन पी के निम्न घटक हैं, एम एन पी के निम्न घटक हैं जैसे कि rural health, water supply, rural electrification, elementary एवं adult education, nutrition, rural slums के लिए एनवायरमेंटल इम्प्रूवमेंट व लैंडलेस लेबर के लिए लेबर के लिए घर इत्यादि। तो चलिए फ्रेंड्स हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे टेन है, पढ़ें क्वेश्चन नंबर टेन को और आंसर दें फ्रेंड्स, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर दस को पढ़ें अच्छे से और आंसर दें फ्रेंड्स, बताएं क्या होगा इसका right answer. Consumer right for health care system was introduced in India. Guess करें फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर, बताएं। Consumer right for health care system was introduced in India, guess करें क्या होगा इसका right answer. R A K M S C nursing entrance exam दो हज़ार ग्यारह में पूछा गया क्वेश्चन है। भारत में स्वास्थ्य देखभाल प्रणाली के लिए उपभोक्ता अधिकार की शुरुआत की गई थी, कब की गई फ्रेंड्स बताएं यहाँ पे क्या होगा इसका right answer. Consumer right for health care system was introduced in India, option आपकी स्क्रीन पर है फ्रेंड्स, सिंपल क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन बी राइट होगा आपका 1986, 1986। ठीक है, यहाँ पे एक्सप्लेन देख लें फ्रेंड्स कि भारत में पहली बार कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 1986 ने कंज्यूमर्स को चिकित्सा सेवाओं के खिलाफ उनकी शिकायत के तुरंत हर्जाने के लिए एक मंच उपलब्ध करवाया था।
फ्रेंड्स भारत ने भारत में पहली बार कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 1986 ने कंज्यूमर्स को चिकित्सा सेवाओं के खिलाफ उनकी शिकायत के तुरंत हर्जाने के लिए एक मंच उपलब्ध करवाया था। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 11 है। पढ़े क्वेश्चन नंबर 11 को और आंसर दें कि national population policy in India, national population policy in India was for formulated in. बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। ये फ्रेंड्स आर ए के एम एस सी नर्सिंग 2011 में पूछा गया क्वेश्चन है। भारत में राष्ट्रीय जनसंख्या नीति तैयार की गई। ये फ्रेंड्स कब तैयार की गई थी? भारत में राष्ट्रीय जनसंख्या नीति कब तैयार की गई? बताएं यहाँ पे क्या होगा इसका right answer. National population policy in India was formulated in, बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन बी आपका राइट होगा, उन्नीस सौ तिरासी, नाइनटीन एटी थ्री। ठीक है, उन्नीस सौ तिरासी में राष्ट्रीय जनसंख्या नीति तैयार की गई थी। अब आप यहाँ पे एक्सप्लेन देख लें फ्रेंड्स की अप्रैल 1976 में भारत ने अपनी प्रथम नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी बनाई थी। उन्नीस अप्रैल 1976 में भारत ने अपनी जो पहली नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी बनाई। इस श्रृंखला में नवीनतम policy national population policy revised, ये फ्रेंड्स रिवाइज 2000 में फिर रिवाइज्ड की गई। ये 1976 में बनी, फिर ये रिवाइज्ड हुई है 2000 में रिवाइज्ड हुई सन 2000 में। NPP NPP is based based on target free approach. The objective of NPP 2000 is to bring the total fertility rate TFR to replacement level by 2010. All options are wrong in two question. Friends क्या है कि जितने भी ऑप्शन दिए गए हैं उसमें सभी ऑप्शन रॉन्ग हैं। ठीक है, तभी फ्रेंड्स हम कहते हैं कि बहुत ज़्यादा ध्यान से पढ़ने की ज़रूरत होती है। फ्रेंड्स एक्सप्लेन को आप ज़रूर पढ़ा करें, क्योंकि एक्सप्लेन से बहुत ही क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। फ्रेंड्स अगर आपको क्वेश्चन नहीं समझ में आया तो भी कंप्लीट हो जाता है, और कुछ अदर क्वेश्चन भी इससे कंप्लीट हो जाते हैं, तैयारी हो जाती है उनकी भी। और जैसे कि अभी आपने पढ़ा कि देखिए कोई भी ऑप्शन राइट नहीं है। ठीक है, तो अब इससे कंफर्म हो गया कि कौन-कौन से ऑप्शन मतलब राइट होंगे या फिर राइट नहीं है। ठीक है, कौन सा सन राइट होगा। अब यहाँ पे आपने देखा कि 2000 और 1976, बट ऑप्शन पे कोई भी फ्रेंड्स नहीं दिया गया है। ठीक है, तो चलिए फ्रेंड्स अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे टेन है, सॉरी ट्वेल्व है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को पढ़ें और आंसर दें। निम्नलिखित कुछ नई रिवाइज्ड पॉपुलेशन पॉलिसी हैं किसी एक के अलावा। बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका right answer. Following are some new revised population policies except one. बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें फ्रेंड्स।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन ए आपका राइट होगा, promoting one child family norms, option A आपका राइट है। यहाँ पे एक्सप्लेन देख लें फ्रेंड्स की India never adopted, India never adopted to promote one child family norms in any population policy. ठीक है, यहाँ पे फ्रेंड्स ऑप्शन आप ऑप्शन जो सॉरी एक्सप्लेन अच्छे से पढ़ा करें, एक्सप्लेन पढ़ने से बहुत ही आपका फ़ायदा होता है। ठीक है, इस वजह से एक्सप्लेन ज़रूर पढ़ा करें। तो यहाँ पे इंडिया नेवर एडॉप्टेड, इंडिया कभी भी स्वीकार नहीं करेगा, इसे एडॉप्ट नहीं करेगा टू की to promote one child family norms in any population policy. ठीक है, तो चलिए यहाँ पे ये फ्रेंड्स सॉरी यहाँ पे ट्वेल्व क्वेश्चन ही थे। ठीक है, हमारा लास्ट क्वेश्चन था। तो मिलते हैं फ्रेंड्स किसी नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए bye bye and take care.